बॉट नहीं तो णुपर्धिल गुजरते हैं सबसे बड़ी दिक्कत है रोड़ पानी काहिं हर रास्ते में एक हें पंप होना चाहिए बीच में उत्तर पर्देश में सात्वें सिर्ण के मद्दान के दौरान मिर्जापुर के मजवा विधान सभा के गाउं में ग्रामीडों ने मद्दान का बहिसकार कर दिया है सालों से सड़क और पानी की समस्या से जूज रहे ग्रामीडों ने मांग की है कि जब तक उनकी मांगों परसाशन परसाशन काम नहीं करेगा तब तक वोट नहीं डालेंगे पूरे गाउं के ग्रामीडों ने एक जुठो कर जमकर नारे बाजी भी की है SDM और CEO के समझाने के बावजूद ग्रामीडों ने उनकी बाते नहीं मानी और मद्दान नहीं किया है ग्रामीडों को कहना है कि पहले भी कई चुनावों में मद्दान का बहिशकार किया था परंतु आसवासन के बाद वोट डालने गए थे मगर सड़क और पानी की समस्या का समधान आस तक नहीं किया गया नेता और अफसरों के आसवासन थे ठक गए हैं जब तक काम नहीं होगा तब तक मद्दान नहीं करेंगे हम लोग बहिशकार इसलिए किया है क्योंकि आस से 70 साल पहले जब सिद्यस आजाद हुआ है मेरा नाम राज कुमार मोर्या है मैं ग्राम सवा दातीफ रहने वाला हूं मेरा बिधान सवा जो है मेरे गाओं में जो भी पी डबलुडी के रास्ते हैं उससे कनेक्ट करने के लिए कोई रास्ता नहीं है पी डबलुडी का मेरे गाओं में आने का कोई रास्ता नहीं है जो भी रास्ते हैं और जो भी रास्ता में रास्ता है वहां से गाओं तक आने के लिए जो भी रास्ते हैं तो इतना डेंजराफ है कि आप फोज भी नहीं फिकते हैं हर रास्ते में एक हेंड़ पंप होना चाहिए बीच में पानी पीने के लिए अब दूफरा चीज रास्ता पूरा किलियर होना चाहिए पिचाई के लिए हमारे गाहों में कोई शुद्धा नहीं है हमारा यह ग्राम सवाद आती है विधान सवा मजमा है हम लोगों ग्राम सवाद में रोड नहीं है सिचाई से बंचीत है पानी का साधन नहीं है आप रोड किसी तरब से नहीं है चारों तरब से बंद है एकदम तो कई से पहले आप लोगों ने मांग किया था कभी हाँ पांच लेकिन हम लोग जबाब में लिखित माँगे लेकिन लिखित देने को तयार नहीं हुए इसके लिए हम लोग ओट नहीं देए रोड नहीं तो नहीं तो नहीं तो भूट नहीं तो बूर रिपोर्ट येमडी खबर